कमेंट्स बार बार मुझे देखने को मिल रहे हैं कि भैया पोर्ट कैसे करते हैं बताइए। हमारे पास किसी भी कंपनी का कोई sim card है, उसको हम पोर्ट करना चाहते हैं किसी दूसरी कंपनी के अंदर, तो कैसे करेंगे? तो आज इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ क्या प्रोसेस होता है, कैसे करते हैं। तो देखो यार, सबसे पहले पोर्ट कराने के लिए आपके पास दो चीजें होना बहुत ही जरूरी है। पहली चीज जो है, आपके पास जो भी sim card है जिस भी कंपनी का है उसके ऊपर रिचार्ज होना चाहिए। अब वो रिचार्ज चाहे एक दिन का ही हो, जिस दिन आप पोर्ट कराने जा रहे हैं उस दिन तक रिचार्ज आपके फोन के अंदर होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर हमें एक एसएमएस करना पड़ता है। अब एसएमएस तभी जाएगा जब आपके फोन के अंदर रिचार्ज होगा, अदरवाइज एसएमएस भी नहीं जाएगा। तो रिचार्ज होना बहुत ही जरूरी है। दूसरी चीज जो है वो है आईडी कार्ड। एक वैलिड आईडी कार्ड होना आपके पास बहुत ही जरूरी है, चाहे वो आधार कार्ड हो, वोटर कार्ड हो, पासपोर्ट हो, लाइसेंस हो, इन सभी के ऊपर सिम एक्टिवेट हो जाता है। इनमें से कोई एक आपके पास होना चाहिए। जिस भी मोबाइल नंबर को आप पोर्ट कराना चाहते हैं उस मोबाइल नंबर को लेना है आपको और एक आईडी कार्ड होना चाहिए। ये दो चीजें लेकर के आपको जाना है। जिस भी कंपनी के अंदर पोर्ट करना चाहते हैं उस कंपनी के स्टोर जाना है। जैसे कि आप जियो के अंदर पोर्ट कराना चाहते हैं तो आपको जियो स्टोर जाना पड़ेगा, एयरटेल के अंदर पोर्ट कराना चाहते हैं तो एयरटेल के स्टोर जाना पड़ेगा, वीआई के अंदर पोर्ट करना चाहते हैं तो इसी तरीके से आपको वीआई के स्टोर जाना पड़ेगा, और bsnl के अंदर अगर पोर्ट कराना चाहते हैं तो आपको bsnl के ऑफिस जाना पड़ेगा। आसपास आपको पता करना पड़ेगा कहाँ पर है। शहर में दो से तीन ऑफिस आपको मिल जाएंगे bsnl के, bsnl एक्सचेंज के नाम से। अदरवाइज अगर आपके पास कोई मोबाइल की शॉप है तो आप वहां पर ट्राई कर सकते हैं, वहां पर भी पोर्ट हो जाता है इजिली। जाने से पहले आपको एक काम करना है, आपको एक एसएमएस सेंड करना पड़ेगा। मैं आपको बता देता हूँ, आपको अपना स्मार्टफोन लेना है और जस्ट वेट, मैं इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ ताकि आपको दिखाई दे यहाँ पर। अभी देखिए मैं एसएमएस वाले ऐप के अंदर गया यहाँ पर, एंड यहाँ पर मुझे एक नया एसएमएस सेंड करना है। न्यू एसएमएस के ऊपर जाएंगे एंड यहाँ पर हमें टाइप करना है one nine double zero. One nine double zero के ऊपर आपको एसएमएस करना है। एसएमएस क्या करना है, यहाँ पर नीचे लिखना है आपको एसएमएस में, कैपिटल में लिखना है सारा कुछ, पोर्ट पोर्ट स्पेस, स्पेस सिर्फ और सिर्फ एक बार देना आपको, ज़्यादा नहीं देना, नहीं तो रिजेक्ट हो जाएगा ये। पोर्ट इतना लिखने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। जिस भी मोबाइल नंबर को आप पोर्ट कराना चाहते हैं किसी दूसरी कंपनी के अंदर, वो मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको डालना है। अभी देखिए मोबाइल नंबर हमने डाल लिया है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको बस सिंपली सेंड कर देना है इसको, और कुछ नहीं करना है। पोर्ट लिखना है, स्पेस देना है, मोबाइल नंबर डालना है और इसको सेंड कर देना है। बैक आ जाना है। अब आपको वेट करना है एसएमएस का। एक एसएमएस आएगा उस साइड से उन्नीस सौ एक पर। अभी देख सकते हैं हमारे पास एसएमएस आ भी चुका है, इसको ओपन करेंगे। अब एसएमएस के अंदर क्या है, the UPC for your mobile number. एक यूपीसी कोड आता है। यूपीसी का फुल फॉर्म जो होता है वो होता है यूनिक पोर्टिंग कोड। तो यूनिक पोर्टिंग कोड आपको एक मिलेगा, मोबाइल नंबर लिखा हुआ है, देन उसके बाद इज वीपी। वीपी जो है, वी का मतलब है वीआई है, पी का मतलब स्टेट होता है। जो भी स्टेट होगा आपका, मेरा पंजाब स्टेट है तो इसलिए पी आया है। तो वीपी और साथ में जो नंबर यहाँ पर दिया गया है वो सारा एक यूपीसी कोड है। मैं यहाँ पर हाईलाइट कर देता हूँ, आप लोग देख सकते हैं हाईलाइट कर दिया मैंने यहाँ पर। ये एक यूपीसी कोड है और ये कोड जो है हमेशा के लिए वैलिड नहीं होता है। ये कोड सिर्फ और सिर्फ तीन से चार दिन तक वैलिड रहेगा, उसके बाद ये एक्सपायर हो जाता है। तो तीन से चार दिन के अंदर अंदर आपको विजिट करना है, जिस भी कंपनी के अंदर आप पोर्ट कराना चाहते हैं उसके स्टोर, या फिर आप अपने आसपास मोबाइल शॉप पर भी ट्राई कर सकते हैं। अब इसका एक स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है। अब स्क्रीनशॉट इसलिए लिया क्योंकि कई बार होता है कि एसएमएस वगैरह जो है वो डिलीट हो जाता है, तो एसएमएस डिलीट हो जाएगा कोई बात नहीं है, हमारे पास स्क्रीनशॉट एक रहेगा। एक बार यूपीसी कोड आपके पास आ गया, उसके बाद चाहे आपके पास वो फोन हो या फिर ना हो, चाहे वो sim card हो या फिर ना हो, आपका मोबाइल नंबर जो है पोर्ट हो जाएगा जिस भी कंपनी में आप चाहते हैं। पोर्टिंग प्रोसेस में जो टाइम लगता है वो लगता है तीन से चार दिन का। आप आज की डेट में जाते हैं तो आप वहां पर जाएंगे, नंबर बताएंगे, केवाईसी होगी आपकी, sim card आपको नया वाला मिल जाएगा। उसके बाद आपके पास एक एसएमएस आएगा, उस एसएमएस के अंदर सारा कुछ लिखा होगा कि आपका sim card जो है वो कब किस दिन एक्टिवेट होने वाला और किस टाइम पर आपका सिम एक्टिवेट होने वाला है, ये भी उस एसएमएस में लिखा होता है। मोस्टली ग्यारह बजे अराउंड जो है सभी सिम एक्टिवेट होते हैं अगर आप पोर्ट कराते हैं तो रात में, और तीन दिन का टाइम लगता है। स्टेट टू स्टेट जो है वो तीन दिन का टाइम लगता है। और अगर आपका स्टेट कोई दूसरा है और अभी आप रह दूसरे स्टेट में रहे और वहां पर अगर आप पोर्टिंग करा रहे हैं तो आपको चार से पांच दिन का टाइम लगेगा। और जम्मू एंड कश्मीर में अगर आप पोर्टिंग कराते हैं तो वहां पर लगभग दस से पंद्रह दिन भी लग जाता है। आशा करता हूँ कि आप सभी को मैंने स्टेप बाय स्टेप समझाया कैसे क्या होता है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो कर देना लाइक एंड चैनल करना सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के साथ, तब तक be safe and be healthy.